एक बार की बात है एक गने जंगल में एक खरगोष रहता था उसे अपनी तेज दोड़ पर बड़ा ही अभी मान था वह जंगल में सब जानवरों के साथ दोड़ लगाता और तेजी से दोड़ के जीच जाता एक दिन उसने कच्छुए को देखा उसके मन में हुआ कि मैं कच्छुए के साथ दोड़ लगाता हूं खरगोष ने कच्छुए के साथ दोड़ लगाने का निश्चय किया अब दोड़ शुरू हुई खरगोष तेजी से भागता हुआ आगे की और चला गया खरगोश तेज दोड़ता हुआ कच्छवे से बहुत आगे निकल गया रास्ते में उसे गास देखी तो भूख लगाई वह गास खाने लगा खाने के बाद उसे नीद आने लगी और वह एक पेड़ के नीचे सो गया वह सोता ही रह गया और कच्छवा आगे निकल गया कच्छवा बिना कुछ बोले ही अपने लक्ष की और बढ़ता रहा कच्छवा मन ही मन खुश भी हो रहा था कि वह बागे निकल गया है अचानक खरगोश के नीद खुली और वह दोड़ने लगा दोड़ते हुँ इसने रेखा कि खरगोश लक्ष की और पौच नहीं वाला होता है वह बहुत तेज भागा पर कच्छवा की तरह पौच नहीं पाया और कच्छवा जीत गया खरगोश बड़ा ही दुखी हो गया हमें कभी भी अभीमान नहीं करना चाहिए और किसी को भी कम नहीं समझना चाहिए हमें करना चाहिए